असमान वर्ग अंतराल के लिए आयत चित्र अब हम एक अलग इस्थिती पर विचार करते हैं यहां एक कक्षा में विज्ञान विशय में सौ अंकों में से विद्यार्थियों के प्राप्तांक इस प्रकार हैं सार्णी क्रमांक 7 शूनि से 20 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 8 है 20 से 30 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 10 है 30 से 40 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 12 है 40-50 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 10 है 50-60 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 9 है 60-70 अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 11 है सत्तर और उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 9 है दी गई साणी से इस पस्ट है कि 20 से कम अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 8 एवं सत्तर और उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 9 है यहां आकड़े विभिन माप वाले वर्ग अंतराल में दिये गए है प्रथम वर्ग अंतराल की माप 20, अंतिम की 30, तथा 6 अंतराल की 10 है अब कोई विद्यार्थी इस साणी का आयद चित्र इस परकार बनाता है, क्या यह आयद चित्र ठीक है? यहां वर्ग अंतराल असमान है, तो हमें आयद चित्र बनाते समय उन्हें समान वर्ग अंतराल में बदलना पड़ेगा जैसे प्रथम वर्ग है तू जब वर्ग अंतराल 20 है तो आयत की लंबाई 8 है इसलिए वर्ग अंतराल 10 है तो आयत की लंबाई बराबर 8 बटे 20 गुरिद 10 बराबर 4 है इसी प्रकार अंतिम आयत का वर्ग अंतराल 30 है तो आयत की लंबाई बराबर 9 बटा 30 गुरिद 10 बराबर 3 होगी वशेश वर्ग का अंतराल 10 ही है तो हमें कोई परिवर्तन करने की आवशकता नहीं है अता हम किसी प्रकार आयत की लंबाई निम्न तरीके से बदल सकते हैं आयत की लंबाई बराबर 12 बरता बटा वर्ग की चोड़ाई गुरित वर्ग की नियूनतम चोड़ाई इस प्रकार हमें प्रतीग स्थिती में दस वर्ग अंतराल पर आयत की लंबाई प्राप्त हुई अता परवर्थित लंबाई वाला सही आयत चित्र इस प्रकार होगा बहुलत निर्धारण की बिंदु रेखी विधी Graphical Method to Locate Mode आयत चित्र के माध्यम से असमावेशी अपवर्जी वर्ग के आंकणों के लिए बहुलत का निर्धारण भी किया जाता है जैसे सार्णिक रमांग 8 0-10 वर्ग की आवरत्ती 3 है 10-20 वर्ग की आवरत्ती 5 है 20-30 वर्ग की आवरत्ती 7 है 30-40 वर्ग की आवरत्ती 4 है 40-50 वर्ग की आवरत्ती 3 है 50-60 वर्ग की आवरत्ती 1 है चरण 1 दिये गए आंकणों से आयत चित्र बनाईए चरण 2 सबसे अधिक उचाई वाले आयत को बहुलक वर्ग का आयत माना जाता है बहुलक वर्ग के आयत के उपरी बाएं कोने को उसके अगले आयत के बाएं कोने से मिलाईए इसी प्रकार बहुलक वर्ग के आयत के उपरी दाएं कोने को इससे पहले आयत के उपरी दाएं कोने से मिलाईए चरण तीन चरण दो में दिखाई गई दोनों मिलान रेखाएं जिस बिंदु पर कटती हैं उस बिंदु से एक सक्ष पर लंब खीचिये चरण चार लंब रेखा एक सक्ष को जिस बिंदु पर काटती है वह बहुलक का मान होता है यहां यह मान 24 प्राप्त हो रहा है अता आकणों के बहुलक का मान 24 होगा